अगर आप सूजी बेसन आटे से कुछ हटके बनाने की सोच रहे हैं तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, जो टेस्टी के साथ बहुत हेल्दी है और क्रिस्पी भी है। इतना टेस्टी होता है, बच्चों को भी बहुत भाएगा और मेहमानों को भी आप परोस सकते हैं। हेलो दोस्तों, मैं हूं श्यामली। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इस टेस्टी नाश्ते को बनाने के लिए मैंने लिया है एक कप कच्चे हरे मूंग की दाल। ये छिलके वाले दाल है। तो सबसे पहले हम वो भीगने के लिए रख देते हैं। तो इसी तरीके से पानी में पूरी रात के लिए या फिर पाँच से छः घंटे के लिए रहने दें। बहुत ही अच्छे से फूल गई है और अपने साइज से बड़ी हो गई है। तो हम एक दो बार पानी से धो लेते हैं। तो देखिए, स्ट्रेनर पे रखते हुए हम इस तरीके से सारा पानी निकाल लेते हैं और एक मिनट तक इसी तरीके से रहने देते हैं। और अब मिक्सी का चटनी जार लीजिए, इसमें डाल दीजिए एक टेबलस्पून साबुत धनिया। वैसे तो आप धनिया पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इस तरीके से साबुत डालिएगा ना तो स्वाद ज़्यादा अच्छा आएगा। साथ ही डाल दीजिए वन फोर टी स्पून अजवाइन। अजवाइन ज़्यादा ना डालें। एक छोटी चम्मच जीरा, आधा छोटी चम्मच सौंफ। इस टाइम आप एक सूखी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं या फिर कुछ सेकंड के लिए मसालों को रोस्ट करके भी पीस सकते हैं। तो देखिए, दरदरा पीस लिया है और बहुत अच्छी मसालों की खुशबू आ रही है। और अब मिक्सी का बड़ा वाला जार लीजिए, इसमें डाल दीजिए साबुत हरे मूंग की दाल। तो हम सारा नहीं डालेंगे, दो से तीन चम्मच बचा लेंगे। और अब डाल दीजिए एक इंच अदरक, पाँच से छः लहसुन, दो हरी मिर्च, बिना पानी डाले पीस ले। तो देखिए, बहुत ही अच्छे से दाल को पीस लिया है। दाल जब फूलती है ना तो इनके अंदर बहुत सारा पानी आ जाता है, इसलिए बिल्कुल भी पानी ना डालें। नेक्स्ट यहाँ पे मैंने लिया है एक मीडियम साइज़ का कच्चा आलू। तो आलू को हम पहले छील लेते हैं। तो एक आलू डाल देने से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और क्रिस्पी पकौड़े बनते हैं। छिलने के बाद हम बड़े वाले छेद या फिर मीडियम छेद से कद्दूकस कर लेते हैं। कच्चे आलू को कस के पानी में डाल दिया है और दो तीन बार पानी से धो लिया है। तो एक बार मैं आपको लच्छे दिखा देती हूँ। और अब हम आलू को पानी से निकालते हुए इस तरीके से हाथों से दाबते हुए किचन टॉवल पे रख देते हैं, ताकि आलू में जो भी थोड़ी मोड़ी पानी है वो सूख जाए। तो बस इस तरीके से हम कुछ सेकंड के लिए रहने देते हैं। और अब एक बोल लीजिए, इसमें डाल दीजिए पिसे हुए मूंग की दाल। तो देखिए कितना गाढ़ा पेस्ट है। और बिल्कुल भी जार में पानी डाल के पेस्ट को निकालने की कोशिश नहीं कीजिएगा, हाथों से ही पिसे हुए दाल को निकाल ले। दाल का पेस्ट निकालने के बाद ये जो हमने साबुत रखा है ना, इसे भी डाल दें। और साथ ही में डाल दीजिए एक मीडियम साइज़ का लंबाई में कटा हुआ प्याज। आप और भी छोटे टुकड़ों में काट सकते हैं। दो से तीन चम्मच धनिया पत्ती। तो धनिया पत्ती में भी पानी नहीं होना चाहिए, धनिया को धो के सुखा के ही काटें।
और अब डाल दीजिए आलू के लच्छे। तो देखिए कुछ सेकंड के लिए रखा है और इतनी ही देर में कितने अच्छे से ड्राई हो गए हैं। और अब हम हल्के फुल्के मसाले डालेंगे। वन फोर टीस्पून काली मिर्च पाउडर डाल दीजिए। हमने हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है इसलिए स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर डालिए। यहाँ पे मैं वन फोर टीस्पून डाल रही हूँ। एक चुटकी हींग। और अब डाल दीजिए हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर। चटपटा स्वाद के लिए half teaspoon amchur powder, one four teaspoon हल्दी पाउडर। और अब डाल दें ये पिसे हुए मसाले, धनिया, सौंफ, जीरा। और अब हम सभी चीज़ों को मिला लेते हैं। तो बहुत अच्छे से हाथों से ही मिलेगा। बस इस तरीके से मिलाएं। तो अभी तक हमने नमक नहीं डाला है। नमक हम बिल्कुल आखिर में डालेंगे, क्योंकि जैसे ही नमक डालिएगा वैसे ही आलू प्याज से पानी अलग होने लगेंगे। इसलिए जब अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और तेल हमारा गर्म हो जाएगा तभी हम आखिर में नमक डालेंगे। तो देखिए बहुत ही अच्छे से मिला लिया है। तो मैं आपको हाथों में लेके दिखाती हूँ। तो जब आप इस तरीके से लेंगे ना और लड्डू की तरह बाइंड करेंगे तो देखिए कितने अच्छे से बिना चिपके बिना बिखरे हाथों में आ रहा है। तो सारे मसाले दाल में मिलाने के बाद बिल्कुल आखिर में डाल दीजिए स्वाद अनुसार नमक और वापस से मिला लें। तो आपको इस मिश्रण को बिल्कुल भी रेस्ट पे नहीं रखना है। जब आपको बनाना हो तभी दाल में मसाले मिलाएं, नमक मिलाएं और प्याज मिलाएं। तो चलिए बिना देर किए हम फ्राई करते हैं। तो हम बहुत बड़े साइज़ का नहीं बनाएंगे, मीडियम साइज़ का बॉल लेंगे। तो बस इस तरीके से लेंगे और हल्के हाथों से दबाते हुए ऑयल में डाल देंगे। तलने के लिए कढ़ाई में ऑयल डाला है, तेल गर्म हो चुके हैं। बहुत धुएंधार हमें गर्म नहीं करना है। तो एक छोटा टुकड़ा डाल के हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए जैसे ही डाला है थोड़ा रुक के ऊपर की ओर आ रहे हैं। एकदम से धुएंधार तेल कर दीजिएगा ना तो डालते के साथ पकौड़े का कलर डार्क आ जाएगा और अंदर से कच्ची कच्ची रह जाएंगे। और अब हम फ्लेम को लो टू मीडियम करते हैं और इस तरीके से एक एक पकौड़े को डालते हैं। तो देखिए कितने आसानी से हैंडल हो रहा है। तो बहुत सटा सटा के नहीं डालिएगा। अगर आपका तेल ज़्यादा गर्म हो गया है तो फ्लेम को बंद कर दीजिएगा और कुछ सेकंड के बाद ही इस तरीके से पकौड़े को डालिएगा। तो हम दो बैचेस में फ्राई करेंगे। फ्लेम को हम लो टू मीडियम पे ही रखेंगे ताकि आहिस्ता आहिस्ता पके, क्योंकि दाल कच्ची है। और बिल्कुल भी इस टाइम स्पैचुला नहीं डालिएगा। जब नीचे से अच्छे से सेट हो जाएंगे तभी हम पलटी करेंगे। तो एक मिनट के बाद ही पलटी करें।
तो करीब एक मिनट हो चुका है और अब हम धीरे से पलटी कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कितना लाइट कलर आया है और बिल्कुल भी एक दूसरे में जाके नहीं चिपके हैं। तो इसी तरीके से हम एक एक मिनट सेकते हुए यानी कि फ्राई करते हुए उलट पलट करते रहेंगे और अच्छे से क्रिस्पी कर लेंगे। तो जब भी आपका चटपटा खाने का मन करे तो इस तरीके से हेल्दी टेस्टी इस मंगौड़े की रेसिपी को ज़रूर बनाएं, सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो फ्राई होते हुए चार मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं हम आहिस्ता आहिस्ता फ्राई कर रहे हैं तो कलर कितना शानदार आ रहा है चारों तरफ से। तो देखिए बहुत ही शानदार कलर आया है और टोटल मैंने पाँच से छः मिनट के लिए फ्राई किया है। तो बस ऑयल से निकाल लें। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया दिख रहा है और पूरी तरीके से ऑयल ड्राई है। तो हमने इसमें प्याज डाला, आलू के लच्छे डाले तो काफ़ी क्रिस्पी बनेंगे। और आपने देखा कि हमने बिल्कुल भी चावल का आटा, बेसन कुछ भी इस्तेमाल नहीं किया है, सिर्फ हरी मूंग से बनाया है। प्लेट में निकाल लें। इसी तरीके से हम सारे पकौड़ों को फ्राई कर लेंगे। तो लीजिए सेकंड बैच भी हमारा तैयार है और अब हम गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। तो लीजिए दोस्तों तैयार है बहुत ही टेस्टी, मज़ेदार और crispy moong dal ke mangode. तो इसे मैंने धनिया की चटनी के साथ सर्व किया है। तो कई अलग अलग तरीके के पकौड़े भजिया बनाते हैं, आप इस तरीके के पकौड़े भी बनाएं जो टेस्टी के साथ हेल्दी है और इस तरीके से बनाएंगे तो बच्चों को भी बहुत भाएगा। और अब मैं आपको दिखाती हूँ कि बहुत ही अच्छे से पके हुए हैं। आवाज़ सुनाती हूँ। तो बने हुए पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं, लेकिन देखिए अभी भी क्रिस्पी है। तोड़ के दिखाती हूँ कितने सॉफ्ट बने हैं और ऊपर से कुरकुरे। हमने बिल्कुल भी सोडे का इस्तेमाल नहीं किया, फिर भी आप देख सकते हैं बहुत नरम मुलायम बने हैं। एक बार बनाना तो बनता है। कैसा बना ये ज़रूर बताइएगा। और इस तरीके से आप हरी धनिया की चटनी के साथ खाएं, स्वाद दुगना हो जाएगा।
वीडियो के लास्ट में मैं आप सबसे फिर से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, वीडियो ज़रा भी पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और मुझे आप चाहे तो एफ बी पे Shyamli kitchen, Instagram Shyamli kitchen पे भी फॉलो कीजिएगा। Bye and take care.